इसराइल और हमास के बीच जारी जंग अब नितन्याहों के लिए एक बड़ा चिंता का विशे बन गया है क्योंकि जिस तेजी से इसराइल हमास को नुकसान पहुचा रहा है उसी तेजी से उसके प्रतिरोधी गुट इसराइली इलाकों को दहला कर फिर से इसराइली बलो को उसी जगह पर खड़ा कर देते हैं इसराइली बलो के लिए सबसे बड़ा चैलेंज हिजबुला बना हुआ है जो लगातार अपने हमलों से उत्तरी इसराइल में तबाही फैला रहा है हिजबुला ने अपने घातक हमलों से इसराइल को इतना जादा नुकसान पहुचाया ह कि उसकी कमर तूट गई है ऐसा नहीं है कि हिजबुला के हमलों से इसराइल शान्त है आइडियाज भी जम कर हिजबुला पर हमलावर है लेकिन इतना होने के बावजूद भी हिजबुला जंग के मैदान में डटा हुआ है और हर रोज इसराइल पर मिसाइल रॉकेट और ड हैल हुए इसके साथ हिजबुला ने जबल नधार में आयोएफ पर रोकेट से सीधा हमला किया और इससे पहले बारम फॉरेस्ट में आयोएफ के गुट को भी निशाना बनाया यही नहीं हिजबुला ने कबजेवाले लिबनान के शेबा फार्म में जबदीन साइट को रोक रोकेटसे निशाना बनाया अलमयादीन की एक रेपोर्ट के मुताबिक लिबनान से कबजेवाले शेबा फार्म और कफार चॉबदा हिल्स में इस्राइली एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें देखा जा सकता है कि इसराइली ड्रोन एडियाशे शहर और उसके आसपास के इलाकों में कैसे घातक विस्पोटक बरसा रहा है जिससे इलाके में आग लग जाती है और तबाही का मंजर दिखता है इसके साथ ही इसराइली हमलों में दक आरे इलाकों तक नुकसान पहुँचाया है लेकिन इतना सब होने के बाद भी हिजबुल्ला के हमलों में कम ही नहीं आई हिजबुला जंगी मैदान में उसी जज़बे के साथ इसराइली बलो और इलाकों पर हमले करना जारी रख रहा है इसी कड़ी में इसराइली सैन सैन इतने में असमर्थ हैं। भले ही हमास हिजगुल्ला की तुलना में एक कमजोर प्रतिद्वन्दी है। लेकिन हिजगुल्ला ने हार नहीं मानी है। और इसकी सबसे बड़ी उपलब्दी है कि इसने इसरायल को एक साल में मानू अपंग कर दिया है। इसके साथ ही जीव ने कहा कि इसरायल अभी भी इरान के खत्रे से बाहर नहीं आया है। जीव ने इस युद्ध को लेकर समझोते की बात भी कहे और सुझाव दिया कि इस युद्ध को समझोते के तहत ही रोका जा सकता है। समझोते से ही गाजा में और इसरायल में शान्ती ल